नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका India Studies और भारत स्टडीज़ के हमारे इस प्लेटफॉर्म पे। पिछले कुछ दिनों में एक शब्द आपको बार बार सुनाई दिया है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन ऑक्सीजन। मतलब देश में हाहाकार मचा हुआ है ऑक्सीजन के नाम का। साथ में एक शब्द सुनाई दिया है, क्रायोजेनिक टैंक। इतना ज़्यादा ये चर्चा में रहा कि दिल्ली सरकार को बाकायदा ऐड देकर, अखबारों में ऐड दे करके ढूंढना पड़ रहा है कि क्रायोजेनिक टैंक किसी पास हो तो हम किराए पर या ख़रीदने के लिए रेडी हैं, आप बता दीजिए। हालांकि ये सिर्फ उनकी बेवकूफ़ी थी और कुछ नहीं, क्योंकि भारत में जो भी क्रायोजेनिक टैंक्स होते हैं वो बाकायदा सेंटर के पास और स्टेट गवर्नमेंट के पास रजिस्टर होते हैं, तो आपको पता होता है कि किसके पास क्रायोजेनिक टैंक है या नहीं है। क्योंकि समोसे तो है नहीं कि आपकी दुकान में पड़े हैं कि नहीं पड़े, बता दीजिए। पर कोई बात नहीं, कुछ लोग इस समय भी राजनीति पर कर रहे हैं तो कर रहे हैं, कुछ नहीं कर सकते आप। तो मुद्दा ये आता है कि क्रायोजेनिक टैंक है क्या और कैसे डिलीवर होता है, क्या बनता है, किस तरह का होता है। आपकी नॉलेज के लिए भी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ बातें होंगी जो इंपॉर्टेंट इसमें होगी, वो भी मैं बताता चलूँगा आपके साथ में। दोस्तों क्या हुआ है कि ऑक्सीजन की जो डिमांड इतनी ज़्यादा बढ़ गई है तो उसको लाने जाने के लिए जो तरीका होता है वो नॉर्मल तरीका तो होता नहीं है कि भैया सुबह सुबह मोदी जी उठे और फ़ोन किया टक टक टक, अमित शाह जी क्या कर रहे हैं? अमित शाह जी कहेंगे मैं तो चुनाव में व्यस्त हूँ, चुनाव मतलब बंगाल चुनाव में भी काम कर रहा हूँ। अच्छा बंगाल चुनाव में कोई दिक्कत नहीं, आप चुनाव लड़िए। फिर फ़ोन करेंगे हम राजनाथ जी को, राजनाथ जी क्या कर रहे हैं? सर कुछ नहीं, फ्री हूँ, आराम से बैठा हूँ, चाय पी रहा हूँ। तो चलिए एक काम कीजिए, प्लेन निकालिए अपने नेवी के और एयरफोर्स के सबके प्लेन निकालिए, अपन ऑक्सीजन बांट के आएंगे। ऐसा तो होगा नहीं, ऐसा नहीं होगा तो ऑक्सीजन को डिलीवर कैसे किया जाएगा? दोस्तों आपको अच्छी तरह से पता, आपने साइंस क्लास में पढ़ा होगा, ऑक्सीजन जो है बहुत कम टेम्परेचर पर, माइनस वन फिफ्टी के आसपास जो टेम्परेचर होता है उसके अंदर भाप बन जाती है। मतलब हमारे पृथ्वी पर जो ऑक्सीजन है वो हजारों लाखों साल पहले, लाखों लाखों साल पहले से कहूँ तो भाप बन करके हवा में मिल चुकी है, मतलब लिक्विड फॉर्म में अब नहीं है। क्यों? उस समय टेम्परेचर बहुत कम था तो लिक्विड फॉर्म में थी, जैसे टेम्परेचर बढ़ता गया वो लिक्विड फॉर्म से हवा में बदल चुकी है। ऐसे में जो ऑक्सीजन है जो लिक्विड फॉर्म में होती है, जो फैक्ट्रीज में बनती है, उसको एक जगह दूसरे ले जाने के लिए बहुत कम टेम्परेचर पे, बहुत ही कम टेम्परेचर पे आपको उसको स्टोर करना पड़ता है। अब इतना कम टेम्परेचर कैसे बनेगा, तो उसके लिए खास तरह का टैंक होता है। पिछले कुछ दिनों में आपने ये वाली फ़ोटोग्राफ्स बहुत देखी होगी, इस तरह की फ़ोटोग्राफ्स, जब हमारी एयरफोर्स के प्लेन्स के अंदर इस तरह के टैंक्स को लेके जाया जा रहा था, इस तरह के फोटोग्राफ देखी होगी, ये वाले आपने फोटोग्राफ्स ज़रूर देखी होगी।
होता क्या है दोस्तों, ये ये जो टैंक है ये खास तरह का टैंक होता है। कैसा होता है मैं दिखाता हूँ आपको। ये कुछ इस तरह का बना हुआ टैंक होता है। इस टैंक को आपको अगर समझना हो तो आपके घर में ये वाली बोतल जरूर देखी होगी आपने, इसके अंदर हम लोग पानी को ठंडा रखते हैं। इस वाली बोतल की खास बात क्या होती है, इसके आउटर लेयर के बीच में और इनर लेयर जो इसके अंदर होती है उसके बीच में वैक्यूम होता है, पूरी तरह से हवा नहीं होती, बिल्कुल भी नहीं होती है। तो आउटर जो लेयर है और इनर लेयर सिर्फ यहाँ पर एक पॉइंट पर टच होती है, मात्र एक टच होती है सिर्फ, ताकि जो गर्मी है वो ट्रांसफ़र ना हो सके, ना वहाँ से यहाँ ना यहाँ से वहाँ। सेम ऐसा ही इन टैंक्स में किया जाता है। ये उसका इनर लेयर होता है जो आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये इनका इनर लेयर दिख रहा है आपको। इस इनर लेयर के बाद में ये पूरा वैक्यूम है, इस पूरे वैक्यूम के बाद में आउटर लेयर होता है, ठीक है। इस आउटर लेयर इनर लेयर के कारण होता क्या है कि जो ऊष्मा है, जो गर्मी है, वो ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगी। अब आप इसको समझना हो तो मैं आपको और आसानी से समझाता हूँ कुछ इस तरह से। देखो, एक टैंक का जो आउटर लेयर होता है वो स्टेनलेस स्टील का इनर लेयर बना होता है। जैसा कि मैंने इस बॉटल में दिखाया आपको, जो इनर लेयर है स्टेनलेस स्टील का होता है, आउटर लेयर जो होगा कार्बन स्टील का बना हुआ होता है, और इन दोनों के बीच में चार इंच का पूरा वैक्यूम होता है, मतलब हवा बिल्कुल भी नहीं होती, तो गर्मी ट्रांसफ़र नहीं हो पाती, ना उधर से इधर ना इधर से उधर। जो ठंडा है वो ठंडा रहता है, जो गर्म है वो गर्म रहता है, ठीक है। इस तरह से गर्मी बिल्कुल भी ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगी। अगर टेम्परेचर है माइनस वन एटी फाइव डिग्री से माइनस नाइन्टी थ्री डिग्री के बीच में टेम्परेचर को मेंटेन किया जाता है। जनरली माइनस वन फिफ्टी के आसपास रखा जाता है, ताकि हवा, ताकि जो ये लिक्विड ऑक्सीजन है वो हवा में कन्वर्ट ना हो पाए, राइट। इस तरह से इसको रखा जाता है। एक में लगभग बीस टन कैपेसिटी, हालांकि दूसरे भी आते हैं जो दो तरह के टैंक होते हैं, एक स्टेशनरी टैंक, एक मोबाइल टैंक। मोबाइल टैंक जो आप देख रहे हैं ये वाला, ये ट्रक के ऊपर लगा करके और घुमाया जा रहा है। स्टेशनरी टैंक वो होता है जो आपको हॉस्पिटल के अंदर मिलता है, जहाँ पर एक जगह रख दिया जाता है, वहाँ से ऑक्सीजन सप्लाई होती है। इस तरह से पूरा काम करता है। तो इसका फ़ायदा क्या होता है कि इतने कम टेम्परेचर के अंदर आप एक जगह से दूसरी जगह पर मूव मूवमेंट कर सकते हो, ताकि ऑक्सीजन ख़राब भी ना हो और आपका काम भी हो जाए। अब हुआ क्या कि भारत में जो कुल संख्या थी टैंक्स की वो कितनी थी, पहला सवाल आता है कितने टैंक है कि सरकार को ढूंढने पड़ गए। भारत में मोटा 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 दो हज़ार टैंक्स अवेलेबल है। इन 2000 टैंक्स के अंदर से भी मोटा मोटा देखा जाए तो लगभग 500 टैंक जो है इस समय ऑपरेशनल नहीं है। कारण क्या है कि हर टैंक की सेफ्टी आपको इंश्योर करनी पड़ती है, सरकार से परमिशन लेनी पड़ती है, तभी उन टैंक्स को आप यूज़ कर सकते हो। ऐसे नहीं कि आपने इसे बनाया और लग गए काम लेने के लिए, प्रॉपर सरकार से परमिशन लेनी पड़ती है आपको। तो मोटा मोटा रह गए हमारे पास लगभग 1500 टैंक हमारे पास ऑपरेशनल है। अब 1500 टैंक तो ऑपरेशनल है। आज से एक साल डेढ़ साल पहले कोरोना टाइम आने से पहले जो समय था, उस समय पूरे भारत के अंदर जो सब ऑक्सीजन चाहिए थी वो चाहिए थी लगभग 700 मीट्रिक टन। ये मैं बता रहा हूँ मेडिकल वाली, ना कि इंडस्ट्री वाली। मेडिकल में 700 मीट्रिक टन ऑक्सीजन होती थी पूरे भारत में, आराम से काम चलता था। पिछले साल जब कोरोना आया तब ऑक्सीजन की डिमांड जो बढ़ करके हो गई 2800 मीट्रिक टन। 2800 मीट्रिक टन की आपको रिक्वायरमेंट होगी पर डे की बात कर रहा हूँ यहाँ पर मैं। अब 1600 टैंक आपके पास में है, 1800 मीट्रिक टन आपको पहुँचानी संभव नहीं हो पाएगा। भारत में ऑक्सीजन की कमी नहीं है, उसके मूवमेंट की कमी है कि एक जगह से दूसरी जगह जहाँ पर बन रही है और जहाँ पर ज़रूरत है वहाँ पहुँचाने के बीच में जो समय लगता है, जो टैंक चाहिए वो हमारे पास नहीं थे, है भी नहीं। और अब जाके 2800 से बढ़कर के जो डिमांड है 6000 आ गई है। 6000 मीट्रिक टन आपकी रोज़ की रिक्वायरमेंट आ रही है पूरे देश के अंदर। अब 6000 मीट्रिक टन को पास करने के लिए, ट्रांसपोर्ट करने के लिए जो टैंक चाहिए वो हमारे पास है नहीं, तो इस कारण से सारी समस्या आ रही है। तो मोटा मोटा आपको समझ लिया है, क्रायोजेनिक टैंक जो होते हैं वो टैंक होते हैं जिसमें ऑक्सीजन को काफ़ी कम टेम्परेचर पे हम स्टोर करके और मूवमेंट करा सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह भेज सकते हैं। ये इनका पूरा काम होता है। क्लियर है आप लोग को? ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे इंपॉर्टेंट है? कुछ चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे पूछा जा सकता है ऑक्सीजन की मूवमेंट करने के लिए हमें कौन से टैंक की जरूरत पड़ती है, तो बहुत सारे नाम होंगे, ए पर कुछ होगा, बी पे कुछ होगा, सी पे लिखा होगा क्रायोजेनिक टैंक, तो आपको वहाँ पर ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरा आपसे पूछा जा सकता है कि भैया कितने डिग्री पर, कितने सेंटीग्रेड पर, कितने फॉरेनहाइट पर ऑक्सीजन वेपोरेट हो जाती है। तो अगर डिग्री की बात करें तो लगभग 153 डिग्री पर वेपोरेट हो जाती है, माइनस वन फिफ्टी थ्री बोल रहा हूँ मैं, ये आप ध्यान रखिएगा कि आप लोग प्लस वन फिफ्टी थ्री लगा दो वहाँ पे, तो माइनस वन फिफ्टी थ्री डिग्री के आसपास में जो नंबर हो वहाँ पर इवेपोरेट हो जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये था हमारा क्रायोजेनिक टैंक, और इस टैंक को अभी जो गवर्नमेंट मूव करवा रही है वो इस तरह से करवा रही है। होता क्या है, जहाँ पर टैंक है, जैसे कि एक जामनगर में जा रहे हैं टैंक, अभी जामनगर के अंदर ऑक्सीजन प्रोड्यूस हो रही है, जो रिलायंस का जो, क्योंकि अब रिलायंस का फोटो है ना, जामनगर में प्रोडक्शन हो रहा है, ज़रूरत है उसकी उदयपुर के अंदर, तो उदयपुर में से क्या होता है, जो खाली टैंक है इनको एयरलिफ्ट करके और जामनगर पहुंचाया जाता है, ठीक है, ताकि इससे समय लगने वाला था उदयपुर से जामनगर जाने का, वो समय बच जाए। वापसी में ट्रक आपका रोड से आएगा, क्योंकि इतना हैवी होता है ट्रक, 20-30 मीट्रिक टन उसके अंदर ऑक्सीजन होती है, तो संभव नहीं है कि वो आराम से आ जाए, मतलब कि बाय प्लेन आ जाए, वो चीज़ संभव नहीं है। ऐसे में वापसी में वो रोड से आता है, पर वो जाने का टाइम, खाली टैंक जब जा रहा होता है तो उसको एयरलिफ्ट किया जा रहा है। ये इसका सारा गेम है। तो आई होप आपको चीज़ समझ में आ गई होगी। कोई डाउट, कोई क्वेश्चन हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम आपके वहाँ पर डाउट्स को क्लियर करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।